बच्चों को विभिन आकारों के बारे में बताएंगे Good afternoon class Sit down आकार जानते हैं क्या होता हैं क्या आकार से क्या समझते हैं आप لو आकार आकार का मतलब क्या होता है कुछ मालूम है नहीं मालूम है ये क्या है इसको हिंदी में क्या कहते है गेंद इसका आकार कैसा है ये कैसी है कैसी है गोल ये कैसी है ये क्या चीज़ है टोपी टोपी हम कब लगाते है जब किसी का बर्थडे होता है किसी का जनम देन होता है तब हम लगाते है ठीक है तो ये कैसा था गोल गोल और ये और बताईए गोल-गोल चीजे और कौन सी होती है गड़ी गोल होती है और आपके क्लास में कौन-कौन सी गोल चीजे है बताईए फैन का बीच का जो वो है वो गोल है और बताईए बल्ब का वो गोल है बल्ब का जिसमें बल्ब लगाया जाता है उसको होल्डर कहते है बल्ब का होल्डर गोल है एसी का प्लग गोल है ठीके? तो ये जो गोल चीजे होती है यहाँ बोटल को धकन भी गोल होता है और हाथ में जो आप चूड़ी पहने वो क्या गोल गोल है गोल गोल है ना हाँ और कंचे ओते कंचे गोल गोल होते हैं और सोची क्यों कौन सी चीज़े गोल होती है अलू बिल्कल गौल नहीं होता है, संत्रा गौल होता है, मोसंबी गौल होती है. एक एक करके ऐसे नहीं, चिलाएंगे नहीं, चिलाएंगे नहीं. तो इस जो ये गोला है इसको हम क्या नाम देते हैं गोल आकार क्या देते हैं इसका नाम आकाश नहीं आकार इसकी जो बनावट है इसको हम आकार कहते हैं ठीक है गोल आकार की ये कैसी है तो ये कौन सा है गोलाकार ठीक है वर्गाकार इसको हम चौकोर नहीं कहेंगे इसको कहेंगे वर्गाकार कौन सा आकार वर्गाकार में क्या होता है चारो तरफ बराबर होता है ये भी इसके बराबर ये भी इसके बराबर ठीक है तो ये कौन सा हुआ वर्गाकार और ये देखिए क्या ये वर्गाकार की तरह है नहीं है क्यों इसके दो हिससे आमने सामने के जो होते हैं वो लंबे होते हैं और इधर आमने सामने के छोटे हैं एक तरह की होती ही एक तरह की लंबाई होती ही आमने सामने के हिसों की ठीक है जैसे इसकी और इसकी लंबाई बराबर और इसकी और इसकी लंबाई बराबर तो ये हमारा कौन सा वो हुआ आकार? आयताकार कौन सा आकार? कौन सा आकार हुआ? अब बताईए आपके क्लास में कौन से आयताकार के हैं? आजी बोर हाँ सब एक साथ नहीं बोलेंगे? विंडो और? बोर्ट आटी टेबल टेबल और? लाइट फैन के पर तीछे वाला बोर्ट अलमारी ये कौन से आकार की है? आयताकार की कौन से आकार की है? आयताकार की आटी एशी ची एशी नहीं एशी ये कौन सा आकार है? ये क्या चीज़ है? ये नीचे से तो गोल गोल दिख रही है ना? नीचे से गोल गोल दिख रही है? और उपर से कैसी है ये? हाँ? कौना निकला है ना? ये से तो ये? कोने वाली चीज़ कहलाएगी? क्या कहलाएगी इसको? इसको हम कहते हैं? शंकु आकार और क्या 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 चीज़ होती है शंकु आकार की? ये बताईए गुजिया नहीं होती है समोसा होता है पैंसिल पैंसिल का उपर की जो नोक से होती है वो होती है शंकु आकार की कौन और ब्रेट पकोड़ा हां ब्रेट पकोड़ा शंकु अकार का होता है तो शंकु अकार यह क्या होता है पैटी पैटीज आटी नोस नोस माउंटेंज देखें पहाड देखें आप लोगों ने हां पहाड देखें पहाड कैसे होते हैं ऐसे ऐसे बनते हैं जब हम ड्राइंग करते हैं तो हम ऐसे ऐसे पहाड बनाते हैं तो हां कश्वीर में हैं अच्छा ये बताइए ये शंकु अकार में क्या होता है जैसे वर्ग अकार में हमारे चारो तरफ बराबर होता है आयत अकार में हमारे ये दो तरफ बराबर होता है और ये दोनो तरफ बराबर होता है और इसमें शंकु अकार में क्या होता है इसमें भी तेनो तरफ बराबर होता है और लेकिन ऊपर यहां पे कोना होता है इधर भी कोना होता है तीन कोना इसलिए इसको हम तिकोना भी बोलते हैं और समोसे को तिकोना भी बोला जाता है क्यों बोला जाता है क्योंकि उसमे कोने होते हैं और इसकी नोस भी तिकोने की तरह है है ना अच्छा ये क्या चीज है चड़ी दिख रही है कैसी है चड़ी तो पतली भी होती है यह बासुरी है ये दांडिया भीग इसे खेलते हैं तो ये गोल-गोल है ना और यह गोल-गोल चीजसे हैं और क्या होता है और क्या वोती है बान दंड़ा भी होता है गोल-गोल लेकिन पत्ला चप्ता भी डंडा होता है आयत आकार का भी डंडा होता है है ना लेकिन यह अधनी है वो पाइप हां यह क्या है कौन सा आकार कहलाता है क्यों बेला नाकार कहलाता है क्योंकि हम लोग इस से जैसे मम्मी रोटी बनाती है उसी तरह से ये भी ऐसे घूमता रहता है तो जो चीज घूमती रहती है न ये जैसे बॉल है बेला नाकार है ये सब रोड हाँ ये भी है ये क्या है सब बेलानाकार तो आज हम लोगोंने कौन-कौन से आका अच्छा हाँ एक आकार और रहे गया है इसको क्या कहते हैं लूडो खेलते हो लूडो में पासा देखा है अच्छा पासे का क्या होता है सब तरफ एक तरह के होते हैं लग अलग होते हैं हमें तो सब बराबर लग रहे हैं देखो यह इस सा भी बराबर इससे हैं इसकी लंबाई चौडाई और उछे यह सब बराबर होती है इसको हम कहते हैं क्या कहते हैं घन घन आकार कौन सा आकार कौन सा आकार पहले बेला नाकार यह घन आकार यह कौन सा आकार है कौन कौन से आकार हमने पढ़े गोल आकार वर्गाकार आयत आकार शंकू आकार बेलन आकार घन आकार ठीक है हम लोगों ने आज पांच छे आकार पढ़े यह छे आकारों को आप अपनी कौपी में बनाके नाम उसका लिखके लेके आईएगा ठीक है थीक है थांक यू